नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Lalit Kumar Gangele अपने चैनल के एक और वीडियो में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज का जो वीडियो है ये है varicocele के बारे में। और ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि पिछले दिनों मैंने एक वीडियो बनाया था जिसका शीर्षक था epididymal cyst. Epididymal cyst, जो एपिडि-, एपिडिडाइमस में जो सिस्ट होता है उसके बारे में वीडियो बनाया है, उसका जो लिंक है वो ऊपर मैं कार्ड में दे रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ है, यहाँ है कार्ड कहाँ पे है आप देख लीजिएगा, ठीक है। और उस वीडियो के ऊपर मुझे बहुत बढ़िया रिस्पांस आया और वहाँ से मैंने एक बात भी समझी कि ये जो दो बीमारियाँ हैं, varicocele और प्लस epididymal cyst, ये आबादी के बहुत बड़े हिस्से में है, पर क्योंकि देखिए प्राइवेट पार्ट्स का मामला है तो जनरली आदमी बात नहीं करता। कई बार ये बीमारियां दोनों उनको होती हैं और वो समझ नहीं पाते इसको, क्योंकि कोई मैनिपुलेट थोड़ी करता रहता है, कोई टेस्टिकल्स को रोज़ पल्पेट थोड़ी करता है एक हेल्थ कॉन्शियस आदमी, क्योंकि वो तो जनरली नहीं करता है। वो कभी पल्पेट कर रहे होंगे, हाथ गया तो पता चला कि अरे यार यहाँ पे तो कुछ पड़ा है, है ना। और वो जो पड़ा है वो जो दो चीज़ कॉमनली होती हैं, जो मोस्ट कॉमनली जो छोटे ट्यूमर होते हैं टेस्टिकल के, तो वो दो ही सिनेरियो हो सकते हैं। मोस्ट कॉमनली सिर्फ दो सिनेरियो हो सकते हैं। पहला, either it will be epididymal cyst and the secondly secondarily it may be varicocele. तो क्योंकि मैं epididymal cyst पे एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, इसलिए मैंने सोचा कि टॉपिक को पूरी तरह से कवर करने के लिए मैं एक varicocele पे भी वीडियो बना देता हूँ, जिससे कि जिन दर्शकों को, जिन पेशेंट्स को, जिन डॉक्टर्स के केसेस जो मेरे को, मेरे जो व्यूअर्स जो कि डॉक्टर हैं और उनके पास इस तरह के केसेस हैं, तो आप लोग सब इस वीडियो से कुछ ना कुछ लाभ उठा पाओ। तो दोस्तों शुरू करते हैं। अब हम पहले जानेंगे epididymal cyst के बारे में। आप वो वीडियो अच्छे से देख लीजिएगा, उसके बाद आप इस वीडियो को देखिएगा तो आपको डिफरेंस पता चल जाएगा कि what is the exact difference between the varicocele and epididymal cyst. ये दोनों एक दूसरे से एकदम मुख्तलिफ हैं, एकदम अलग हैं, ठीक है ना। तो आप देखते हैं दूसरी स्क्रीन पे चलते हैं कि varicocele बेसिकली क्या होता है। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, पहले तो मैं आता हूँ इसकी परिभाषा पे, है ना। इसकी परिभाषा है the a varicocele is an enlargement of the veins within the loose bag of skin that holds the testicle या स्क्रोटम। मतलब कहने का कि जो स्क्रोटम है हमारा, हमारा स्क्रोटम मतलब जो स्क्रोटम की बात कर रहा हूँ कि जो हमारा पेरिनियल रीजन में जो टेस्टिकल्स होते हैं, वो टेस्टिकल्स जो होते हैं बेसिकली एक बैग की तरह होते हैं। उसके अंदर हमारे दो टेस्टिकल्स होते हैं, plus veins plus vasa deferentia plus epididymis, इन सबको वो कैरी करके गैदर करके रखते हैं। तो ये जो लूज बैग होता है जो कि स्क्रोटम को बनाता है और जो टेस्टिकल्स की ऊपर की कवरिंग को बनाता है, उस कवरिंग के अंदर जो वेन्स होती हैं, वो ऑब्वियसली हर ऑर्गन के अंदर एक नर्व सप्लाई होती है, एक सॉरी एक आर्टीरियल सप्लाई होती है और एक वेनस ड्रेनेज होता है। कि जैसे कि मान लीजिए ऑर्गन है, इस ऑर्गन में आर्टरी आई, सप्लाई करा और इस ऑर्गन के ब्लड के यूज़ करने के बाद वेन्स से वो चीज़ें ड्रेन होती हैं। तो जो बेसिकली वो बैग है जो कि टेस्टिकल्स को बनाता है, टेस्टिकल के अंदर पाए जाने वाले मटेरियल्स को अपने अंदर सहेज के रखता है, उस लूज बैग के अंदर पाए जाने वाली जो वेन्स हैं, जो ब्लड वेसल्स हैं, जब उनके अंदर सूजन आ जाती है तो that condition is known as what, उसको हम कहते हैं varicocele. वेरिकोस वेन्स आपने सुना है ना, वेरिकोस, वेरिकोस, वेरी, वेरिको जब शब्द आता है तो that represents the vein, varico मतलब वेन और सील मतलब ट्यूमर। तो a tumour, a form of tumour which is formed by nothing blood but the blood vessels, especially veins in the region of testicles is known as the varicocele. एक और बार, varicocele का मतलब है कि टेस्टिकल्स में पाए जाने वाली वेन्स के अंदर जब ब्लड वेसल्स, वो वेन्स सूज जाती हैं और एक गठान की तरह एक रूप ले लेती हैं, तो that is what is known as the varicocele, है ना। अब आइए अपन दूसरे स्क्रीन पे इसका, इसको, इसको मतलब उसके, उससे समझते हैं, हम इसको एक डायग्राम के थ्रू समझते हैं। तो अब varicocele is enlargement of the vein, veins का एनलार्जमेंट होता है, वेन्स का डायलेटेशन होता है, कई बार वो ट्यूमर के फॉर्म में भी होता है, within the loose bag of skin that holds the testicles. A varicocele is similar to the varicose veins you might see in your leg, जो जैसे पैर में वेरिकोज वेन्स होती हैं, तो varicocele एग्जैक्टली वैसा ही होता है, बस इसकी लोकेशन अलग होती है। वेरिकोज वेन्स पैर में होती है, टेस्टिकल्स में होता है। Varicoceles are very common cause of the low sperm production and decrease sperm quality, ठीक है ना। अब अब आते हैं इसके डायग्राम के ऊपर, इसका हम डायग्राम देखने के। अभी आप ये देखिए, this is very good, very good example कि आपने देखा कि ये होता है टेस्टिस, ये जो आप मेरे माउस को देखिएगा, मैं माउस में एग्जैक्टली कहाँ चला रहा हूँ, है ना, एक सेकेंड, मेरा माउस कहाँ चल रहा है देखिए, ये आपका टेस्टिस है, ये जो है एपिडिडाइमिस है, ये जो दिख रहा है ना एपिडिडाइमिस है, एपिडिडाइमिस से ये वसा डिफरेंशिया जा रहा है, स्पर्मेटिक कॉर्ड भी बोलते हैं। तो epididymal cyst क्या था, epididymal cyst और इसका फर्क अच्छे से समझ लीजिए, है ना, कि जब ये जो हो एपिडिडाइमिस, यहाँ के इस जगह पे जब एक गठान बनता है, एक नोड्यूल बनता है, तो उसको हम बोलते हैं epididymal cyst. बट यहाँ पे एपिडिडाइमिस एकदम नॉर्मल है इसके अंदर इस डायग्राम में, बट यहाँ पे आपने वसा डिफरेंशिया या स्पर्मेटिक कॉर्ड के अगल बगल ये वेन्स का जाल देख रहे हैं नीला नीला, जब ये जो वेन्स हैं ये डायलेट होती हैं तो इसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको हम varicocele बोलते हैं। varicocele ये कहलाता है। पर जब अब मैं आपको यहाँ से मैं कोशिश करता हूँ एक डायग्राम में epididymal cyst का भी दिखाने की कोशिश करता हूँ, epididymal cyst, है ना। आप देखिएगा गौर से, आप ये पहले डिफरेंस समझ लो, क्योंकि अगर आप डॉक्टर हो तो आपको ये डिफरेंस समझना जरूरी है, क्योंकि आपको डिफरेंशियल डायग्नोसिस करना पड़ेगा अपने पेशेंट के केस के अंदर। और अगर आप पेशेंट हो और आपको ये दोनों बीमारियां हैं तो कहीं ना कहीं आपको पता होना चाहिए कि what is the exact difference between these two. अब आप ये देखो, ये डायग्राम, ये वही सेम डायग्राम है। अब आप ये देखिए, ये varicocele, देखिए सेम डायग्राम है, ये दोनों है ना, आप देख रहे हैं स्लाइड एकदम सेम है। अब varicocele क्या बता रहे हैं भैया, ये जो है ये एपिडाइमस, एपिडिडाइमिस के बाद जो ये जो लौटती हुई ब्लड वेसल है, इस ब्लड वेसल के अंदर जब स्वेलिंग हो जाती है, ये जो वेन्स सूज जाती हैं, तो इसको हम कहते हैं varicocele, ठीक है ना। This is what is known as the varicocele. और जब ये जो है ये एपिडिडाइमिस है हमारा, ये एपिडिडाइमिस के अंदर ही एक गठान बन जाती है, एपिडिडाइमिस का जो पार्ट है उसके अंदर स्वेलिंग आ जाती है, तो this is what is known as epididymal cyst. तो this is varicose veins and epididymal cyst. अब जनरली ये देखो, ये as as far as the pathology is concern दोनों का एकदम अलग कारण है। एपिडिडाइमस के अंदर ट्यूमर लाइक स्वेलिंग को epididymal cyst बोलते हैं, और वसा डिफरेंशिया मतलब टेस्टिस के अंदर पाए जाने वाली वेन्स को जब वो सूज जाती हैं, वो गुच्छे के रूप में बन जाती है, उसको varicocele बोलते हैं। बट clinically इन दोनों में फ़र्क करना है, clinically इन दोनों में फ़र्क करना बहुत ज़्यादा कठिन काम है, और वो सिर्फ कन्फर्मिटी के लिए सिर्फ सोनोग्राफी से ही पता चल सकता है। क्योंकि जब पल्पेट करेंगे टेस्टिकल्स को तो पहली चीज़ दोनों के दोनों केस के अंदर ट्यूमर जैसा छोटी सी गठान, दोनों केस में ये लोग गठान लेके आते हैं। epididymal cyst वाला भी गठान लाएगा, varicocele वाला भी गठान लाएगा। Generally most of the cases में दोनों के अंदर पेन और डिस्कम्फर्ट होता है मूवमेंट के ऊपर, तो ये भी दोनों के अंदर कॉमन रहता है। बस एक पॉइंट जिससे आप थोड़ा सा फर्क कर सकते हो कि अगर varicocele सुपरफिशियल होगा तो जैसे वेरिकोज वेंस के पेशेंट के अंदर पैर में कैसी हरी हरी नसें दिखती हैं, वो चीज़ आपको यहाँ दिख सकती है। पर अगर वो बहुत डीप वेन के अंदर varicocele बना है, बहुत मोटी वेन के अंदर बना है, तो भी वो गठान जैसा ही दिखेगा, वो आपको नहीं समझ में आएगा कि वो आपको बिल्कुल आप समझ ही नहीं पाओगे कि यार ये जो है ये varicocele का केस है कि epididymal cyst का केस है। तो दोस्तों इसलिए मैंने आपको बताया कि epididymal cyst और varicocele के अंदर क्या फ़र्क होता है, इन दोनों की pathology में क्या डिफरेंस होता है। ये varicocele पे वीडियो है, epididymal cyst पे ऑलरेडी वीडियो पड़ा है, आप दोनों को देखेंगे तो आप अपने केसेस में अगर स्पेशली आप डॉक्टर हैं और अगर आपको खुद को भी इन दोनों में से कोई बीमारी है तो आप काफ़ी हद तक आपके अंदर ये एक मेडिकल लिटरेसी आ जाएगी रिगार्डिंग your disease कि आप जो है डिसीजन सही ले पाएंगे और हो सकता है कि आप अपने डॉक्टर की हेल्प भी कर दें ये वीडियो को देखने के बाद, है ना। तो दोस्तों अपन ने अब ये समझ लिया कि what is varicocele, है ना। Varicocele के sign and symptom क्या होंगे? देखिए sign and symptom वही होंगे, पेन होगा, डिस्कम्फर्ट होगा, स्पेशली मूवमेंट में, कि जब स्टैंड स्टिल बंदा लेटा है, एकदम चित्त होकर लेटा है, varicocele का बहुत इंपॉर्टेंट सिम्टम है कि अगर एकदम बैक के ऊपर प्रॉन पोजीशन में बंदा लेटेगा ना तो उसको कुछ रियलाइज ही नहीं होगा कि भाई उसको कुछ है, ठीक है ना। और जब वही बंदा मोमेंट करने लगेगा, चलने फिरने लगेगा, है ना, मोमेंट में आ जाएगा। मोमेंट मतलब मोशन, मोशन मतलब कहीं वो जा रहा है, बाइक के ऊपर बैठेगा तो उसको पेन होगा, ठीक है ना। वो अगर चलने की कोशिश करेगा तो उसको पेन होगा। तो ये जो होता है बेसिकली ये डिफरेंस होता है between the varicocele and epididymal cyst. ये डिफरेंस नहीं है, बेसिकली लक्षण दोनों के आपको 90% सिम्टम्स दोनों के आपको बहुत ज़्यादा मैच होते हुए मिलेंगे। ये बात आप समझिए, दोनों के सिम्टम बहुत मैच होते हुए मिलेंगे। अब दोस्तों इसके अंदर ट्रीटमेंट क्या करना है? ट्रीटमेंट में एलोपैथी में तो आपको पता है वही ऑपरेशन, epididymal cyst है तो ऑपरेशन करा लो, varicocele है सो ऑपरेशन करा लो, हाइड्रोसील है सो ऑपरेशन करा लो, है ना, स्क्रोटल हर्निया है सो ऑपरेशन करा लो, वो कुछ नहीं, उसकी बात नहीं करना। अपन होम्योपैथी की बात करेंगे। होम्योपैथी से बिल्कुल इजीली हंसते हंसते एज the conservative therapy ये चीज़ बहुत आसानी से सही हो जाती है। और जो दो मेडिसिन है, जो मूलभूत दो मेडिसिन है इस चीज़ के लिए, वो हैं सबसे पहली आर्निका मोन्टाना, आर्निका मोन्टाना 200, हाँ 200 पोटेंसी में है ना, आर्निका मोन्टाना 200 लेना है आपको, चार चार गोली दिन भर में तीन बार। And the second medicine is the Hamamelis 200, Hamamelis Virginia 200। Hamamelis generally लोग क्या, जनरली बहुत से डॉक्टर इसको मदर टिंचर में रेफर करते हैं, बट मैं इसको पोटेंसी में ही देता हूँ। तो हैमामिलिस 200 ये भी आपको चार चार गोली दिन भर में तीन बार खाना है। आपको दोनों दवाएं एक साथ लेनी है, पाँच दस मिनट के गैप से। एक शीशी से आपने आर्निका ली, पाँच दस मिनट बाद अपन आपने हेमामिलिस ली, ऐसा तीन बार करना है और ये आपको कुछ महीने करना पड़ेगा, है ना। और आप डेफिनेटली देखेंगे कि आफ्टर सम मंथ ये जो प्रॉब्लम है आपकी वो रिजॉल्व होने लगी। और दोस्तों मैं जो मेडिसिन बताता हूँ इससे पूरी की पूरी आबादी को कवर नहीं किया जा सकता। आप समझिए, homeopathy is not as simple as that कि मैं दो तीन मेडिसिन बताऊंगा और सारे लोग सही हो जाएंगे। तो आप में से जितनों को इस पर्चे से, इस प्रिस्क्रिप्शन से फ़ायदा मिलता है, आप सबको बहुत बहुत बधाई। और जो मेरे वो भाई लोग, वो जो मेरे बंधु लोग, जो मेरे पेशेंट्स हैं, जिनको लगता है कि ये प्रिस्क्रिप्शन उनके लिए काफ़ी नहीं है तो मेरा डिस्क्रिप्शन में मेरे कॉन्टैक्ट्स हैं, आप प्लीज़ मुझे व्हाट्सएप करिए, कॉल मत करिए। मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करता हूँ, सिर्फ मेरे को व्हाट्सएप करिए अगर आप टेली कंसल्टेशन करना चाहते हैं, और उसको आप पूरा का पूरा डिटेल आपको वहीं पे व्हाट्सएप पे दे दिया जाएगा। तो दोस्तों, यह था छोटा सा वीडियो varicocele के बारे में। बहुत जल्द आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।